रिकॉर्डिंग चालू कर दिया हैं? ए, हेमंत।
रिकॉर्डिंग।
देखो इधर ये कुछ फाइलें पड़ी है मेरे पास, फाइल नंबर वन HP, ये H P Spectre X three sixty का है, है ना। इसको मैं थोड़ा सही कर देता हूँ। ये इसका बैकअप हो गया और ये आपका ये डाउनलोडेड है ऑलरेडी, आपका ई एक्स ई डाउनलोडेड है। ये फाइल नंबर वन में भी है, फाइल नंबर टू में भी देखोगे ये डाउनलोडेड है, इलेवन जनरेशन वाला हमने पहले भी इस पर काम किया था। फाइल नंबर थ्री है, ये भी हमारा डाउनलोडेड है, करेक्ट। तो लास्ट टाइम भी हमने इस पर काम किया था। तो क्या करते थे, अगर मुझे एक्सट्रैक्ट करना है इसको, तो ये हमने डाउनलोड कर लिया, अकॉर्डिंग टू वर्जन करके हमने डाउनलोड कर लिया। राइट क्लिक करते थे, राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट करते थे, ये एक्सट्रैक्ट हो गया। और फिर हमारा ये फोल्डर आया, इस फोल्डर में ये अब एक्सट्रैक्ट नहीं हो रहा है ना, ये एक्सट्रैक्ट नहीं हो रहा था, यहाँ पर एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन नहीं है। हमने डबल क्लिक करके भी देखा तो भी ये रन नहीं किया, है ना। अभी क्या है आपके पास, जैसे ये वाला Indiarefix Smart Tool, अब इसमें देखो ये काम कैसे आसान होगा। इसमें जैसे कि आप एक्सट्रैक्ट ऑप्शन में जाओगे, एक्सट्रैक्ट ऑप्शन में जाओगे, अब ये सारे के सारे यहाँ पर एक्सट्रैक्टर है, Dell, M I, Award, Fujitsu, Insight. आपको नॉलेज है या नहीं नॉलेज है, पता है नहीं पता हो, सब में ट्राई कर लो, किसी न किसी एक में एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। मतलब पहले से अगर आपको पता है तब तो ठीक है, जैसे हमें पहले से पता है कि एम आई में जाएगा तो एम आई में जाकर के हम इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे। अब एम आई में भी दो चीज़ें आती है, एम आई पी फैट आता है, M I you C P आता है, है ना। तो मुझे एक्सट्रैक्ट करना है तो मैं इसको क्या करूँगा, ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा ऐसे, और extract M I U C P, कहीं पे एक्सट्रैक्ट हुआ देखो, हाँ ये आ गया शायद, अभी हो ही रहा है, प्रोसेस हो रहा है, देखो ये आ गया।
हाँ सर।
अब इसमें फ़ायदा क्या हुआ, एक चीज़ का बात समझोगे, ऑटोमेटिक इसने चार फाइलें आपको एक्सपोर्ट करके दे दी, जिसमें कि ये तो आपको समझ में आ रहा है चार सौ चौबीस को भी चार सौ चौबीस के भी हमारा नहीं है, हमारा क्या है ये दोनों है। इन दोनों में से अब एक कौन सा होगा वो फिर आगे बी I D confirm करके ले सकते हो। हम इसको M I U C P में भी यूज करते हैं तो उसमें क्या था, प्रोसेस लंबा था ना, एक्सट्रैक्ट करो, आर डबल जीरो खोजो, आर जीरो वन खोजो।
जी।
इस टूल का क्या फ़ायदा है कि आपको कहीं भी कोई झमेला नहीं, सीधा सीधा जितना इसको मतलब डेटा मिला सारा का सारा एक साथ एक्सट्रैक्ट कर दे रहा है, है ना। जैसे एक हमने एक्सट्रैक्ट किया, उसी तरह मान के चलो अपनी सुविधा के लिए काम और कर सकता हूँ मैं, क्या कर सकता हूँ, ये आउटपुट वाले को अगर मैं इसको रख लूँ यहाँ पर, सेंड टू कर दूँ, सेंड टू डेस्कटॉप कर दूँ, तो मेरे ख्याल से मेरे को बार बार यहाँ नहीं आना पड़ेगा। ये आउटपुट का शॉर्टकट है, यहीं से मेरे को ये मिल गया एक्सट्रैक्शन। और अभी जिसका एक्सट्रैक्ट हुआ ये यहाँ पर आ गया आपको, ये आपकी बिन फाइल हो गई, ये बिन फाइल हो गई, है ना। अब जैसे कि मान लो मैं दूसरे फाइल पे जाता हूँ, दूसरी फाइल मेरी यहीं पर है प्रैक्टिस। ये प्रैक्टिस में जैसे फाइल नंबर टू HP, अब इस पर भी हम कर रहे थे तो क्या हो रहा था, राइट क्लिक किया, इसको एक्सट्रैक्ट किया, तो ये वाला हमारा आ रहा था फोल्डर। इसमें भी ये वाली जो देख रहे हो eight seven F D extract होने वाला है नहीं, राइट क्लिक करके करोगे तो एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन नहीं है, डबल क्लिक करोगे तो ये आपका रन नहीं करेगा, है ना। देखो यस क्या हमारा रन नहीं करेगा, मतलब फाइनली क्या है, कोई ना कोई टूल की ज़रूरत है इसको एक्सट्रैक्ट होने के लिए। तो सिंपल है, अब हम क्या करेंगे, इसको उठा के यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, ये आ गया eight seven F D dot E X C, और यहाँ पर extract M I U C P.
UCP.
अब देखते हैं कुछ हो रहा है, आ गया एट, देखो ये खुद ब खुद काम कर लेगा। काम करके आपको ये वहीं पर जो हमारा आउटपुट फोल्डर था, ये वाला, यही था ना आउटपुट फोल्डर
हाँ।
एक्सट्रैक्शन, इसमें आ गया eight seven F D dot E X C extracted. और क्या आ गया देखो,
तीन।
टोटल तीन फाइल आ गई ना ऑटोमेटिक। ये फैसिलिटी आपको M I U C P में भी नहीं मिलने वाला, उसमें भी क्या होता है वन बाय वन करना होता है, और यहाँ पर क्या होता है ये ऑटोमेटिक आपको तीन फाइलें दे दी। अब तीन फाइलों में आप पता कर लोगे कि आपका जो ये फाइल है किससे मैच कर रहा है, तो ये हम इस तरह पता कर लेंगे। हाँ, प्रैक्टिस फाइल नंबर टू था ये, फाइल नंबर टू में हमारा ये है इलेवन जनरेशन। आगे पता करने के लिए आपको क्या चाहिए, कंट्रोल एफ किया, बी I D ले लोगे, बी I D दिया मैंने, बी I D क्या बता रहा है zero eight seven F D.
हाँ।
हमने बस ये पता कर लेना जो तीन फाइल आई है जिसमें दिख रहा है ना zero eight seven F D, बाकी ये नहीं है, ये नहीं है। मतलब यहाँ पर क्या हो जा रहा है, प्रोसेस आपका आसान हो जा रहा है।
आसान है।
अच्छा, M I U C P से जो एक्सट्रैक्ट हो रहा है उसमें ये इस तरह नहीं लिखा आता है ना, R double zero, R zero one, R zero two, हम जिस नाम से सेव करते हैं उसमें, तो वहाँ पर क्या है कि प्रोसेस लेंथी है।
हाँ।
और अभी जैसे मैंने इस टूल का यूज किया तो इस टूल ने क्या किया, एकदम आराम से मेरे को करके दे दिया। तो इस तरह की इसमें प्रोग्रामिंग कर ली गई है, है ना, इस टूल के अंदर कि आपका हो जाएगा। अगर मान लो ये तो चलो हमें पता था कि इस तरह की फाइल किस में हो जाएगी, एम आई you C P में एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। अगर मान लो नहीं पता होता, है ना, अगर मान लो किसी ने परचेज कर लिया, उसको नहीं पता है कुछ नहीं, वो क्या करेगा, वन बाय वन ट्राई करते रहो, कहीं ना कहीं तो हो जाएगा ना।
हम्म।
मतलब इसमें कोई बहुत बड़े ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आखिरकार मेरा किससे होगा। तो ऐसी भी कोई फाइल आ जाती है कि जिससे कि हमें लगता है कि भैया ये होगा किसमें, है ना, तो उसमें हम यही सी यही कर सकते हैं, वन बाय वन सभी में ट्राई करके देख सकते हैं। पहली बार तो किसी न किसी में तो ट्राई करके देखना पड़ेगा, जिससे हो गया तो अब वो नॉलेज हो गया। पहले हमने आर एन डी करी, आर एन डी करने पे हमें पता चल गया कि हाँ पर्टिकुलर एक फाइल जो है वो मान के चले कि अवार्ड में जाकर के यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो जा रही है, तो ये हमारा नॉलेज हो गया, है ना। तो वही अब ये टूल है, क्या नाम है, I I R S T, Indiarefix smart tool, है ना। हाँ
HP का एएमआई में होगा ना सर?
हाँ, ये एम आई में आपका आ जाएगा। एम आई जो है उसमें तो काफ़ी सारे हो रहे हैं ना आज की डेट में, है ना।
अच्छा।
अभी जैसे मैं डेल का भी आपको बताऊंगा, दिखाता हूँ मैं डेल का। तो कुल मिला के HP का हमने कर लिया है, प्रोसेस हमने कर लिया, इसीलिए मैंने HP का आपको यहाँ पर दिखाया कि कितना आसानी से इसमें हमारा हो जा रहा है। जबकि हम क्या बोलते हैं, ये सारे टफ थे ना, नॉर्मली एक्सट्रैक्ट नहीं हो रहा था, ये जो फाइल थी हमारी नॉर्मली एक्सट्रैक्ट नहीं हो रही थी, है ना।
जी सर।
हमने M I U C P का यूज किया, लेकिन M I U C P use करने पे वो लेंथी प्रोसेस था, है ना। R double zero, R zero one, R zero two, उसका ध्यान रखना पड़ रहा था, है ना। तो यहाँ पर ये टूल क्या हो जाता है, उस काम को थोड़ा आसान बना देता है। अब जैसे आप मान लीजिए डेल पे जाते हैं हम, है ना, इसमें है क्या कोई डेल की फाइल देख लेता हूँ। जैसे डेल है, ये देखो file number five Dell three five four one with
पैंतीस।
service tag, correct. ये मेरे पास एक डेल का पैंतीस इकतालीस का बायोस है। कितने एम बी का बायोस है ये? एट एम बी का बायोस है, ठीक है ना। अब हमें ये नया बनाना है, हमें ये नया बनाना है। कैसे नया बनाएंगे? तो सबसे पहले देखो HP से जब डेल में जा रहे हो तो किस पे ध्यान रखना है? Service tag.
Service tag number
HP में क्या था, सीरियल नंबर होता था, प्रोडक्ट आईडी होता था, सीटी नंबर होता था, चार पांच इंफॉर्मेशन होती थी डीएमआई से रिलेटेड। यहाँ पर क्या है, सर्विस टैग। तो सर्विस टैग आप इसके अंदर खोज सकते हो। कैसे खोजोगे? तो यही हो गया, यहाँ पर आप सिंपली लिख देना टैग, ओके करना। देखो कहीं पे टैग लिखने से आ रहा है क्या, ये मेरा आ गया टैग, ये होता है सर्विस टैग।
जी सर।
पहचान क्या है सर्विस टैग की?
सात डिजिट, सात seven digit.
Seven digit, one two three four five six seven. जब भी आपका सर्विस टैग आएगा सेवन डिजिट का, तो मेरे को सर्विस टैग मिल गया। मैंने सर्विस टैग को कॉपी किया, बंद किया इसे। अभी मैं कहाँ जाऊँगा, डेल की साइट पे जाऊँगा। एक सेकंड में डेल की साइट पे आता हूँ। डेल की साइट पे आया, W W dot Dell dot com. यहाँ पर हम लेंगे कौन सा ऑप्शन लेंगे, सपोर्ट।
सपोर्ट में ड्राइवर एंड डाउनलोड्स में
सपोर्ट में हम कहाँ गए, ड्राइवर एंड डाउनलोड।
हम्म।
यहाँ पे सर्विस टैग आप पेस्ट करोगे और सर्च करोगे, देखो ये लेता है कि नहीं लेता है, दे रहा है थ्री फोर फोर वन है ना, three four four one, three five four one, सारे के सारे एक ही होते हैं, है ना। तो यहाँ पर आप कहाँ जाओगे, ड्राइवर एंड डाउनलोड, और यहाँ पर आपको क्या क्लिक करना है, चेक फॉर अपडेट्स।
अपडेट।
एक बार इस पर क्लिक करके देखो, यहाँ पर आ रहा है ऑप्शन, ये आ गया। डाउनलोड टाइप में क्या करना है, यहाँ पर ले लेना सिस्टम बायोस, सिस्टम बायोस ले लेंगे हम, तो हमारे पास ये आ गया बायोस दो हज़ार सोलह का है, ठीक है ना। प्रीवियस वर्जन में जाओगे तो इसमें भी ये रहा ओल्डर वर्जन वाला ऑप्शन आता है, समझ गए ना। तो ज़्यादा है ही नहीं, A zero seven, A zero six दो ही वर्जन है ही। तो जो रिकमेंडेड है मैंने ले लिया, डाउनलोड कर लिया, डाउनलोड कर लिया। डाउनलोड करके इसको मैं आप प्रैक्टिस, और ये क्या था मेरा file number, file number five पे यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया, हो गया। अब इसको मुझे एक्सट्रैक्ट करना है, इसको मुझे एक्सट्रैक्ट करना है। वैसे देखोगे तो यहाँ पर राइट क्लिक करके तो एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन आने वाला नहीं, डबल क्लिक करोगे, यस करो, एरर दे दिया, मतलब कुल मिला के क्या ये एक्सट्रैक्ट होगा नहीं, है ना। अपने आप में केवल ये एक मॉडल नहीं है, आप एन पचास दस ले लो, पैंतीस बयालीस ले लो, सब में आपको यही मिलेगा कि ये जनरली एक्सट्रैक्ट नहीं होगा। तो अब मैं इसको कैसे एक्सट्रैक्ट करूँगा, तो फिर से यहीं पर, यहीं पर मैं ट्राई करूँगा इसको।
मार्कर चाहिए।
सबसे पहले ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पर ले आया, है ना, आ गया मेरा,
अंदर है। हाँ उस ऊपर ही है।
I S
और वही extract M I U C P
U C
हुआ, कुछ हो गया एक्सट्रैक्टेड, आ गया, खुद एक फोल्डर आ गया आपको एक्सट्रैक्ट हो करके, आपके मतलब की फाइल मिल गई, बिन फाइल
ये देखो
आठ
eight one ninety two K B का, है ना।
जी।
तो यहाँ पर क्या है, डेल में भी आपका ये ऑप्शन काम करता है, extract M I U C P. मान लो अभी तो मैं, मुझे पता था, मुझे पता था extract M I U C P पे जाऊंगा तो मेरा काम हो जाएगा। अगर मुझे नहीं पता रहता, अगर मुझे नहीं पता रहता तो मैं क्या करता, जैसे डेल है तो डेल में जाता, ऐसे करके उठाता इसको यहाँ पे रखता, इसमें ट्राई करके देखता कुछ हुआ क्या, देखूंगा कुछ हुआ क्या, नहीं हुआ कुछ, इससे होना ही नहीं था, इससे नहीं हुआ तो मैं ऑटोमेटिक यहाँ पर आता, है ना, ये तो दे ही रखा ऑलरेडी, इसमें करके देखता भाई इसमें हुआ क्या, यहाँ पे भी नहीं हुआ। तो इस तरह करके क्या है, इस टूल का आप खासियत यही है कि जितने भी आपको एक्सट्रैक्टर होते हैं सब के सब आपको एक ही जगह पे डाल दिए हैं, है ना, सारे के सारे एक ही जगह पे डाल दिए हैं आपको, किसी न किसी में जा करके ये एक्सट्रैक्ट हो ही जाएगा, आपको याद रखने की जरूरत नहीं। और याद है तो और आपका जल्दी हो जाएगा काम, अदरवाइज आपने एक ही बार यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और उसके बाद जिसमें मर्जी उसमें आप ट्राई कर करके देख लो भैया हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जिससे हो गया वो आपका नॉलेज, उससे पहले आप कर रहे थे आर एन डी।
R N D
बात समझ गए ना, ये चीज़ है। और ये अभी क्या है, वेब बेस्ड है, ये आपका डेस्कटॉप पे नहीं है, ये आपका क्या है, वेब बेस्ड है, है ना।
web based
इसमें क्या होता है, इसको आपको रन करने के लिए इसका लॉगिन पासवर्ड होता है, वो डालना पड़ता है, तो ये इस तरह करके आ जाता है। इसमें ऑप्शन दे रखा है, एक्सट्रैक्ट का दे रखा है, ये एम सी एक्सट्रैक्टर है, ई सी एक्सट्रैक्टर है, एम ई एनालाइजर का भी यहीं पर ऑप्शन दे दिया। आपको एनालाइजर यूज करना है तो अलग से इधर उधर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, है ना।
यहीं ड्रॉप कर वेब
अब आपके इस पे अगर है मान लीजिए एनालाइजर, वो करप्ट भी हो सकता है, यहाँ पर क्या आपको करप्ट नहीं होगा। अब जिसको भी एनालाइज करना है आपको, है ना, जिस भी फाइल को एनालाइज करना है आपको, आप उसको एनालाइज कर सकते हो। जैसे हमने यहाँ पर किया था ना एक्सट्रैक्ट, जैसे जिस फाइल को भी एनालाइज करना है मेरे को, जैसे ये hp का ही हमने लिया था, एंटर, ये आ गया, देखो यहीं से आपका ये एनालाइज भी हो जाएगा, यहीं से आपका ये एनालाइज हो जाएगा। जिसको भी एनालाइज करना है वो आप यहीं पर इसको एनालाइज कर सकते हो। जो मेरा ये वर्जन आया, ये सी एस सी वर्जन है 14 है, इसको लेकर के देखा, एंटर किया, अच्छा वन बाय वन होगा शायद, एम ई एनालाइजर, या फिर इसमें देखता हूँ इस तरह करने से कुछ होता है क्या, बात समझ गया ना।
आ गया।
ड्रैग एंड ड्रॉप करने से भी आपका काम बन जाएगा तो अच्छी बात है। बाकी इसमें और भी फीचर्स अभी आएंगे, है ना, अभी जस्ट इसको अपडेट किया जाएगा अभी, अभी तो जस्ट इसका टेस्टिंग के लिए शुरुआत किया हमने, देखो। और ये डायरेक्ट ये वेब से चलता है, इसमें कोई वायरस वायरस इन सब का दिक्कत नहीं आने वाला, समझ गए ना। मतलब ये बनाया क्या गया है कि जितने भी बायोस एडिटिंग के टूल है सब के सब एक ही जगह आपको मिल जाए।
एक में कर दिया
वैसे तो मार्केट में और भी टूल है, मार्केट में आपको और भी टूल है, है ना, लेकिन ये मान के चलो सबसे सस्ता टूल होने वाला है, ये सबसे सस्ता टूल होने वाला है। और वन टाइम, वन टाइम आपका इसका कॉस्ट बनेगा। अभी प्राइसिंग पक्का नहीं हुआ है, लेकिन ये मान के चलो वही रखेंगे दो हज़ार पच्चीस सौ इसी रेंज में इसको रखा जाएगा, समझ गए ना। और इसमें धीरे धीरे सारे ऑप्शंस आएंगे, जैसे अभी यूफाई टूल आ रहा है, आगे यहाँ पे रिप्लेसर का भी ऑप्शन आ जाएगा, व्यूअर का भी ऑप्शन आ जाएगा, है ना। क्लीन एमई करने का भी इसमें ऑप्शन नहीं है, क्लीन एमई करने का भी ऑप्शन आएगा, वो सारे के सारे इसमें अपडेट्स में आएंगे। तो ये इस तरह काम कर जाता है। और नहीं तो फिर हमारा जो है मैनुअल प्रोसेस है।